Hey everyone, welcome to my channel. In today's video I am going to show you step by step very simple party eye makeup look. So अगर आप बिगनर भी हो then also you can create this simple eye look. और इसको क्रिएट करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टेक्निक की भी ज़रूरत नहीं है, मैं बस आपको सिंपल तरीके से इसको क्रिएट करके दिखाऊंगी। सो, अगर आपको देखना है how to create this look then please keep on watching. तो यहाँ पे मैं सबसे पहले यूज़ करूँगी एक concealer to create my base. So yes, eye shadow apply करने से पहले सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ Eyeshadow बेस से। इससे इससे आपकी जो भी आई शेडोज़ अप्लाई करेंगे वो बहुत अच्छे से उभर के आएगा और कलर भी बहुत अच्छे से पॉप करेगा। So it is important. So eyelid पे जो भी डार्क स्पॉट या डार्कनेस कोई भी पिगमेंटेशन है वो हाइड कर देगा ये कंसीलर। सो, इसको मैं पूरे आईलिड पे एंड अंडर आई पे भी अप्लाई की हूँ एंड एक बिगर ब्रश के साथ अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद मैं Eyeshadow बेस को सेट कर लूँगी with some loose powder. Here I am using Maybelline Fit Me loose powder और पफ के साथ मैं लूज़ पाउडर को सेट कर रही हूँ। उसके बाद मैं एक स्टिकी टेप अप्लाई कर रही हूँ ऑन my outer corner. इससे शार्प एजेस मिल जाएगा बहुत ईजीली। यहाँ पे मैं पैलेट के लिए यूज़ कर रही हूँ iMagic का 35 शेड Eyeshadow Pallette. सबसे पहले एक ब्राउन शेडो लेके आउटर we पे अप्लाई कर रही हूँ एज ए विंग क्रिएट करते हुए। तो सबसे पहले आउटर we पे प्लेस करना शुरू करेंगे कलर को एंड उसके बाद धीरे धीरे मैं उसको क्रीज पे भी लेके जाऊंगी। सो, ये ही हम लोगों का crease colour and also transition colour होगा। सो, कलर को प्लेस करते हुए क्रीज पे लेके जा रही हूँ और साथ में थोड़ा सा ब्लेंड भी करूँगी एजेस को। सो, ब्लेंड तब करना है जब आपके ब्रश में बहुत कम प्रोडक्ट हो, इससे आपको सॉफ्ट फिनिश मिलेगा। इस वीडियो में जो भी प्रोडक्ट मैं यूज़ की हूँ ऑल are from Amazon, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ। एंड ऑल्सो अभी अगर कोई एक्टिव सेल चल रहा होगा तो वो भी मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सो आप चेकआउट कर सकते हो अगर इंटरेस्टेड हो तो। इसके बाद एक लाइटर शेड ले लूँगी। सो यहाँ पे थोड़ा सा येलो टोन का शेड है ये। सो, इसके हेल्प से मैं inner corner to centre lid तक कलर को प्लेस कर रही हूँ। सो यहाँ पे एक कंसीलर से कट क्रीज नहीं कर रही हूँ, मैं बस सॉफ्ट एक एज यहाँ पे क्रिएट की हूँ with that you know lighter shade. So cut crease नहीं ड्रॉ की हूँ, जस्ट कलर को प्लेस की हूँ। उसके बाद एक काइंड ऑफ कोरली शेड है, ये शिमरी शेड है, उसको अप्लाई कर रही हूँ सेंटर लीड पे विथ ए फ्लैट ब्रश।
सो, ये कलर थोड़ा सा कम दिख रहा है बट आप you know kind of orangey coral shade आप अप्लाई कर सकते हो। इवन आप मैट शेडो भी अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। सो, आप कोई भी पैलेट में ये जिस शेड को मैं अप्लाई कर रही हूँ वो शेड मिले आपको तो वो पैलेट आप यूज़ कर सकते हो। इसके बाद येलो मैट शेडो को अप्लाई कर रही हूँ इनर कॉर्नर के साइड पे। और अगेन मैं थोड़ा सा वो ऑरेंजी कोरल शेड को अप्लाई कर रही हूँ सेंटर लीड पे। और दूसरे कलर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। सो, यहाँ पे मैं ब्राउन शेडो को फिर से अप्लाई कर रही हूँ ताकि अच्छे से मिक्स्ड लगे, कोई हार्श एजेस ना दिखे। इसके बाद ग्लिटर पैलेट यूज़ करूँगी Miss Rose का। This is a beautiful glitter palette, बहुत सारा कलर्स मिल जाता है इस पैलेट में। इसमें से जो शैम्पेनी गोल्डन शेड है उसको लेके मैं front section to centre lid तक अप्लाई करूँ। बहुत ही सॉफ्टली अप्लाई करना है, ओपेक फिनिश नहीं देना है यहाँ पे। उसके बाद मैं आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। For that I am using Swiss Beauty का pen eyeliner. This is a beautiful eyeliner. साथ में ये बहुत इनएक्सपेंसिव है and product is very good, बहुत अच्छा क्वालिटी का है। सो, यहाँ पे विंग आईलाइनर क्रिएट की हूँ with that eyeliner pen. So अगर आप बिगनर हो तो इस टाइप के आईलाइनर पेन्स पे आप you know थोड़ा सा इन्वेस्ट कर सकते हो, इससे आपको इजी रहेगा आईलाइनर अप्लाई करना। इसके बाद काजल अप्लाई कर रही हूँ वाटर लाइन पे। सो, यहाँ पे मैं लव चाइल्ड का काजल अप्लाई कर रही हूँ। बहुत ही पिगमेंटेड एंड ब्लैक फिनिश काजल है, अच्छा लगा मुझे। उसके बाद ब्राउन शेडो को मैं लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज अप्लाई कर रही हूँ एंड ऑरेंज शेडो को इनर के इनर साइड पे अप्लाई कर रही हूँ लोअर लैश लाइन के। एंड पॉइंटेड इनर कॉर्नर भी यहाँ पे क्रिएट की हूँ with that same eyeliner pen. इसके बाद हाइलाइटर के लिए यूज़ कर रही हूँ Maybelline master chrome highlighter in the shade molten gold. Love this highlighter. उसके बाद Wet n Wild का मेगा लेंथ मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। सो, अभी मुझे ये मस्कारा बहुत अच्छा लग रहा है। सो, इसको मैं अपर एंड लोअर लैशेस पे बहुत सारा कोट कर लूँगी और आप देख सकते हो कितना अच्छा ये फिनिश देता है मेरे लोअर लैशेस पे। And this is the final finish look. Let me know कैसा लगा आपको ये ओवरऑल लुक। आई होप आपको सिंपल लगा होगा, very simple to create, just follow कीजिए स्टेप बाय स्टेप। हर एक प्रोडक्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। मैं आपसे फिर से मिलूंगी न्यू वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.